तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को देखो कि एक bar magnet है, bar magnet जिसका डाइपोल मोमेंट m है, is place uniform magnetic field with a torque. एक सिंपल सवाल है, अगर एक bar magnet है और इस bar magnet को मैं अगर मैं magnetic field में रख देता हूँ, ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, magnetic field इधर है अपना, तो अगर तुम magnetic field इधर है और यहाँ से जो magnetic moment है वो साउथ से नॉर्थ होता है, तो magnetic moment ऐसा है, इन दोनों वेक्टर के बीच का एंगल ये थीटा है, तो जो टॉर्क इस पे लगता है वो होता है एम क्रॉस बी। आप पढ़े होगे, इसको हम चेंज नहीं कर सकते, ठीक ना, समझ में आया। बी क्रॉस एम नहीं लिख सकते, फिक्स है, एम क्रॉस बी होता है तो एम क्रॉस बी इस पे टॉर्क लगता है, ठीक ना। मतलब कुल मिला के मैग्नेट हमेशा magnetic moment ये थीटा हमेशा ज़ीरो मेंटेन होना चाहेगा, तभी जाके स्टेबल इक्विलिब्रियम अटेंड होता है। तो ये मैग्नेट अभी ऐसे घूमेगा, ऐसे इधर घूमेगा, तब जाके थीटा ज़ीरो होगा, और जैसे ही ऐसे आएगा ऐसे घूम नहीं पाएगा और ऐसे ऑसिलेट करेगा इनफाइनाइट टाइम के लिए, ठीक है। Thank you.